नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कैसे सर्टिफिकेट बनाते हैं उसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे MS WORD को ओपन करके रखा है, जहाँ पे पेज का डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन पोर्ट्रेट होता है। तो इसको अभी हम यहाँ से चेंज करेंगे। ये पेज लेआउट में जाएंगे, यहाँ से देखिए ओरिएंटेशन ऑप्शन है, जहाँ से क्लिक करके हम इसको लैंडस्केप कर लेंगे और यहाँ पे जूम स्लाइडर में क्लिक करके पेज को थोड़ा जूम आउट कर लेंगे। ठीक है, ये हो गया। अब मैं यहाँ पे जो मार्जिन है इसको थोड़ा कम कर लूँगा। पेज का मार्जिन के लिए हम जाएंगे पेज लेआउट टैब और यहाँ पे देखिए मार्जिन ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करके हम यहाँ से नैरो को सिलेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो मार्जिन का साइज़ जो है वो थोड़ा कम हो गया। अभी हम एक बॉर्डर अप्लाई करेंगे इस पेज में। तो यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई करने के लिए हम यहाँ पे देखिए एक पेज बॉर्डर नाम का ऑप्शन है, जहाँ पे आपको जाके क्लिक करना होगा, जो पेज लेआउट टैब में आपको मिलेगा। और यहाँ से बॉर्डर का बहुत स्टाइल आपको मिलेगा, जो स्टाइल आपको पसंद हो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक स्टाइल को चूज़ किया और यहाँ से आप कोई भी कलर ले सकते हो बॉर्डर का, और नीचे ये ऑप्शन से आप कोई भी विड्थ चूज़ कर सकते हो आपका बॉर्डर के लिए। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, जस्ट सिंपली ओके में क्लिक करेंगे। करने के साथ साथ देखिए यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई हो गया है। अब मैं ये पेज के दो साइड में दो कट यूज़ करूँगा। इसके लिए मैं यहाँ पे दो शेप इंसर्ट करूँगा। तो शेप इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले हमको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद देखिए यहाँ पे शेप ऑप्शन आपको मिलेगा, जहाँ से आप कोई भी शेप को चूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये राइट ट्रायंगल को सिलेक्ट किया। अब मैं उसको पेज में ड्रॉ करूँगा। तो मैंने इसको ड्रॉ किया। अभी इसको मैं थोड़ा रोटेट करूँगा। ये मैंने उसको रोटेट किया और इसको अभी हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। ये मैंने इसको एडजस्ट कर दिया साइड में। और अभी इसको हम कॉपी करके एक बार पेस्ट करेंगे। तो कॉपी करने के लिए आप सी टी आर एल सी और पेस्ट करने के लिए सी टी आर एल वी की को यूज़ कर सकते हो। फिर मैं यहाँ पे दूसरा जो कट है इसको भी थोड़ा रोटेट करूँगा और रोटेट करने के बाद इसको भी हम यहाँ पे नीचे एडजस्ट कर देंगे। ठीक है, अभी इनका जो है ये जो शेप मैंने यहाँ पे ऐड किया, इनको अभी हम थोड़ा कलर ऐड करेंगे। इसके लिए फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से कोई भी कलर को आप चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक कलर को चूज़ कर दूंगा तो वो कलर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा।
नीचे वाले शेप को भी सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से कलर को ऐड कर देंगे। तो ये हो गया दो कलर ऐड करना। अभी यहाँ से शेप का जो आउटलाइन है इसको रिमूव करेंगे। यहाँ पे देखिए शेप आउटलाइन नाम का ऑप्शन मिलेगा आपको फॉर्मेट टैब में और यहाँ से नो आउटलाइन में आपको जाके क्लिक करना होगा और उसके साथ ही आउटलाइन रिमूव हो जाएगा। ये मैंने नीचे वाले शेप का भी यहाँ से आउटलाइन को रिमूव कर दिया। अब मैं यहाँ पे एक लोगो ऐड करके आपको दिखाऊंगा। तो आप लोगो ऐड करने के लिए इंसर्ट से पिक्चर में क्लिक करके कर सकते हो। मैं यहाँ पे क्लिप आर्ट को यूज़ करके एक सिंपल सा लोगो बना के यहाँ पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिप आर्ट में क्लिक किया और सर्च फॉर में कंप्यूटर लिखा हुआ है। इसमें अभी हम गो में क्लिक करेंगे। करने के साथ जो कंप्यूटर्स का फ़ोटो है वो यहाँ पे आ जाएगा। जस्ट किसी भी फ़ोटो में आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ साथ वो फ़ोटो आपके पेज में ऐड हो जाएगा। फिर अभी हम फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से देखिए टेक्स्ट रैपिंग नाम का एक ऑप्शन है, जहाँ से हम टाइट में जाके क्लिक करेंगे। करने के बाद इसको थोड़ा हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे, इसका साइज़ थोड़ा कम करेंगे। अब मैं यहाँ पे ये लोगो को सिलेक्ट करके ये इमेज को फिर हम फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से देखिए पिक्चर शेप नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से हम यहाँ पे ओवल को सिलेक्ट करेंगे। ओवल को सिलेक्ट करने के साथ साथ देखिए ये जो फोटो है वो ओवल शेप में यहाँ पे, मतलब कि राउंड शेप में यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब इसको अभी हम एक आउटलाइन देंगे पिक्चर बॉर्डर से। जस्ट यहाँ से ब्लैक कलर को सिलेक्ट करेंगे तो ब्लैक कलर का एक आउटलाइन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। लोगो ऐड करने का प्रोसेस मेरा यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब मैं यहाँ पे क्लिप आर्ट विंडो को क्लोज करूँगा और ये जो राइट साइड है, लोगो के राइट साइड में इंस्टीट्यूट और सेंटर का नाम हम यहाँ पे ऐड करेंगे। इसके लिए हम इंसर्ट टैब में जाएंगे और यहाँ से देखिए वर्ड आर्ट नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जिसमें क्लिक करने के बाद वर्ड आर्ट का बहुत सारे स्टाइल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ से कोई भी स्टाइल में आप क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ से ये वाला स्टाइल में क्लिक करूँगा। इसको मैंने सिलेक्ट किया। अभी यहाँ पे आप कोई भी सेंटर का नाम और इंस्टीट्यूट का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। मैं यहाँ पे जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ, उत्तम कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर नाम से। ठीक है, लिखने के बाद जस्ट सिंपली इसको ओके में क्लिक करेंगे और ये देखिए यहाँ पे नाम जो है वो ऐड हो गया है। अब इसको सिलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे फॉर्मेट टैब और यहाँ से टेक्स्ट रैपिंग नाम का एक ऑप्शन आपको यहाँ से मिलेगा और यहाँ से हम इसको टाइट पे क्लिक करके चूज़ कर देंगे। इसको थोड़ा एडजस्ट करने के बाद हम जाएंगे फॉर्मेट टैब और यहाँ से देखिए शेप फिल नाम का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, जहाँ से आप कोई भी कलर को देके आपका जो वर्ड आर्ट है उसको आप फिल कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे अलाइनमेंट को सेंटर करूँगा। इसके लिए होम टैब से देखिए अलाइनमेंट ग्रुप के अंदर ये सेंटर अलाइन नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। फिर मैं यहाँ पे फॉन्ट साइज़ को थोड़ा इंक्रीज करूँगा और उसके बाद मैं लिखूँगा certificate of achievement, certificate of achievement.
फिर इसको मैं सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद इसको थोड़ा बोल्ड करूँगा और यहाँ से देखिए जो ऑफ है इसका फॉन्ट स्टाइल मैं थोड़ा चेंज करूँगा। यहाँ से देखिए फॉन्ट है, इसको मैंने थोड़ा यहाँ से चेंज कर दिया, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। तो ये हो गया हमारा पहला लाइन। अभी एंटर करके नीचे आएंगे और इसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे नेम। आप यहाँ पे कोई भी स्टूडेंट का नाम लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक नाम यहाँ पे लिखा है, प्रणब कुमार दे। अभी इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसका फॉन्ट और इसका साइज़ और इसका कलर थोड़ा चेंज करेंगे। तो ये मैंने इसका फॉन्ट चेंज किया। अब इसका फॉन्ट साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे और अब इसका कलर जो है इसको चेंज करेंगे। मैंने यहाँ पे रेड कलर चूज़ किया ताकि थोड़ा हाईलाइटेड दिखे। एंटर करके नीचे आएंगे और लिखेंगे for successfully completing diploma in computer application. अब इन टेक्स्ट का फॉन्ट फॉन्ट स्टाइल को थोड़ा चेंज करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से फॉन्ट को चेंज कर लेंगे, साइज़ को भी थोड़ा डिक्रीज़ करेंगे, मतलब कि साइज़ में थोड़ा छोटा करेंगे। और यहाँ से जो फॉन्ट कलर है ये हम ब्लैक ले लेंगे या फिर ऑटोमेटिक कर देंगे। नीचे डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से कलर को चेंज करेंगे पहले और उसके बाद फॉन्ट को भी थोड़ा चेंज करेंगे ताकि बाकी सारे जो टेक्स्ट है उससे थोड़ा अलग दिखे। फिर एंटर करके नीचे आएंगे और यहाँ पे लिखेंगे डेट। अब इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसका फॉन्ट साइज़ और फॉन्ट को थोड़ा चेंज करेंगे। पहले फॉन्ट साइज़ को थोड़ा छोटा करेंगे। अब फॉन्ट बॉक्स से फॉन्ट को चेंज करेंगे और ये टेक्स्ट कलर बॉक्स से इसका कलर को भी थोड़ा चेंज करेंगे। ये हो गया। अभी इसके नीचे हम सिग्नेचर का एक जगह बनाएंगे जहाँ पे लिखेंगे सिग्नेचर ऑफ डायरेक्टर। अभी इसको थोड़ा राइट साइड में लेके जाएंगे टैब प्रेस करके। अब इसको सिलेक्ट करके इसका फॉन्ट साइज़ को थोड़ा छोटा करेंगे और अब इसके ऊपर एक लाइन ऐड करेंगे। सिग्नेचर के लिए एक लाइन ऐड करेंगे। इंसर्ट में जाएंगे और इंसर्ट से यहाँ पे आपको शेप मिलेगा। शेप में ये लाइन है, इसको सिलेक्ट करेंगे और इसके ऊपर ड्रॉ कर देंगे। इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे। ये हो गया आपका काम। अभी यहाँ पे एक लोगो यूज़ करेंगे। इसके लिए हम जाएंगे इंसर्ट टैब और यहाँ से देखिए शेप नाम का एक ऑप्शन है और नीचे यहाँ पे आपको एक शेप मिलेगा। ये शेप को आपको लेना है। उसके बाद ये शेप को हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे।
और इसके बाद फॉर्मेट में जाके ये शेप का कोई भी कलर आप चूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ से ये कलर चूज़ कर दूंगा। इसके बाद और दो शेप मैं यहाँ पे ऐड करूँगा, दो लाइन यहाँ पे ऐड करूँगा, दो एरो साइन। जो शेप में जाके यहाँ पे देखिए ये जो साइन है, ये जो साइन है ये यहाँ पे ऐड करेंगे। इसको मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मैंने इसको ड्रॉ किया। और ड्रॉ करने के बाद इसको थोड़ा रोटेट करेंगे, इसको रोटेट करेंगे। ये मैंने इसको रोटेट किया और इसको थोड़ा छोटा करके एडजस्ट करेंगे, थोड़ा सा। ये हो गया। अभी इसको कॉपी करके पेस्ट करेंगे। C T L C for copy, C T L V for paste. और ये दूसरा वाला को थोड़ा ओपोनेंट साइड में रोटेट करेंगे। तो ये हो गया रोटेट। अभी इन दोनों को वो शेप में एडजस्ट करेंगे, ड्रैग करके यहाँ पे लेके आएंगे। ये मैंने पहले वाला को लेके आया और ये दूसरे वाले को भी यहाँ पे लेके आया। ठीक है, इसको थोड़ा नीचे लाएंगे। हाँ, ये हो गया। अभी इसका कलर चूज़ करेंगे, फॉर्मेट से यहाँ से कलर सेम ही कलर ले लेंगे दोनों का ही। और अभी हम जाएंगे फॉर्मेट से, यहाँ पे देखिए टेक्स्ट रैपिंग, फॉर्मेट टैब से टेक्स्ट रैपिंग नाम का एक ऑप्शन है, जहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से बिहाइंड the text में क्लिक करेंगे। बिहाइंड the text, ये पहला वाला हो गया, ये देखिए। और दूसरा वाला को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से बिहाइंड the text में जाके क्लिक करेंगे तो ये भी पीछे चला जाएगा। अभी ये सर्कल के बीच में और एक सर्कल को यहाँ पे ऐड करेंगे। इसके लिए हमको जाना पड़ेगा इंसर्ट टैब। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पे आपको शेप ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से ओवल शेप को सिलेक्ट करना होगा और उसके बाद वो शेप को वो सर्कल के ऊपर ड्रॉ कर देना है। तो मैंने इसको ड्रॉ किया, फिर इसको थोड़ा एडजस्ट करेंगे एकदम बीच में। और अभी हम फॉर्मेट में जाएंगे। फॉर्मेट में जाने के बाद यहाँ से कोई भी कलर को आप चूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ये कलर को चूज़ किया, तो ये देखिए यहाँ पे मेरा लोगो जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसको थोड़ा एडजस्ट करने के बाद ये देखिए मेरा लोगो यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे देखिए मेरा एक सर्टिफिकेट का पूरा डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो आप ये प्रोसेस यूज़ करके कोई भी सर्टिफिकेट को आप MS WORD में डिज़ाइन कर सकते हो।